india post payment bank ने पहले जो है ये upi का सुविधा नहीं लॉन्च किया था, लेकिन अब जो है india post payment bank के एप्लीकेशन में upi का फैसिलिटी आ चुका है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप जो है upi से मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं india post payment bank के साथ और किस तरीके से आप india post payment bank के साथ upi को सेटअप कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। और यहाँ पे जो है अगर आप india post payment bank के ग्राहक हैं तो आप बिना एटीएम कार्ड के ही जो है upi को उपयोग कर सकते हैं। तो ये बहुत ही खुशी की बात है india post payment bank के ग्राहकों के लिए। upi से रिलेटेड जितने भी यहाँ पे ऑप्शन होंगे सारा डिटेल मैं इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। अगर आप इस चैनल पे आप नए तो सब्सक्राइब कर दें और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। तो चलिए मैं आपको मोबाइल स्क्रीन पे लेके चलता हूँ, वहीं पे सारा कुछ जानकारी आपको दिया जाएगा।
सबसे पहले india post payment bank का एप्लीकेशन आप ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे जो है एम पिन से भी login कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे login कर लिए। login करने के बाद आपके होम पेज पे जो है यहाँ पे देखने को मिलेगा भीम upi. तो अगर ये ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलता है तो आप एक बार जो है प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को अपडेट कर लीजिए india post payment bank के एप्लीकेशन को। तो यहाँ पे आपका जो है भीम upi आपके होम पेज पे शो हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे जानते हैं कि कैसे इसको यूज करना है india post payment bank में भीम upi को। तो यहाँ पे यूज करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करते हैं भीम upi पे। तो अगर आप किसी को भी पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे सेंड मनी पे आप क्लिक करेंगे। अगर आप किसी से रिक्वेस्ट करना चाहते हैं मनी के लिए तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताते हैं और पेमेंट करके भी हम आपको बताते हैं। तो चलिए हम किसी को भी पेमेंट करते हैं तो यहाँ पे सेंड मनी पे क्लिक करें। तीन ऑप्शन से जो है किसी को भी पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो सबसे पहला ऑप्शन है आप मोबाइल नंबर के द्वारा भी आप किसी को भी पेमेंट कर सकते हैं, यानी कि कॉन्टैक्ट के द्वारा आप किसी को भी मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसके बाद दूसरा ऑप्शन है भीम upi डी से। अगर आप उसके पास भीम upi आईडी है तो आप उससे भी पेमेंट कर सकते हैं। अगर ये दोनों नहीं है तो यहाँ पे अकाउंट प्लस आईएफएससी कोड तो ज़रूर होगा, तो यहाँ पे आप क्लिक करके उसको जो है पेमेंट कर सकते हैं। तो पेमेंट करने के लिए उस व्यक्ति का आपको नाम यहाँ पे देना पड़ेगा, उसके बाद अकाउंट नंबर यहाँ पे देना पड़ेगा, उसके बाद फिर से कंफर्मेशन के लिए अकाउंट नंबर यहाँ पे आपको देना पड़ेगा, उसके बाद यहाँ पे आईएफएससी कोड यहाँ पे देना पड़ेगा। कुछ डिटेल दे देते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं जो है अपना डिटेल यहाँ पे सारा कुछ यहाँ पे दे चुका हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है कंटिन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपसे पूछा जाएगा आप कितना अमाउंट यहाँ पे पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, तो यहाँ आप यहाँ पे इंटर कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे रिमार्क पे आप कुछ भी यहाँ पे इंटर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कंफर्मेशन के लिए एक बार फिर से चेक कर लीजिए कि आपका डिटेल पूर्णतः रूप से सही है या नहीं है। तो अगर आपका सही है तो कंफर्म पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपसे पूछा जाता है इंटर एम पिन, तो ये आप यहाँ पे जो है इंटर जो है अपना एम पिन डाल दीजिए। भी upi से अगर कभी भी पेमेंट किए होंगे तो आप जो है वहाँ पे upi पिन देना पड़ता है। तो यहाँ पे आपका upi पिन जो है एम पिन ही बन जाता है। तो इसीलिए आपको यहाँ पे घबराने की कोई बात नहीं है कि हम जो है upi पिन नहीं दिए हैं, मेरा पेमेंट कैसे सक्सेसफुल होगा। तो यहाँ पे आपका upi पिन ही एम पिन बन जाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे एम पिन डाल देंगे, उसके बाद कन्फर्म पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप यहाँ पे इंटर एम पिन डालते हैं तो आपका यहाँ पे देखिए ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो जाएगा। तो आप इसी तरीके से किसी को भी पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो चलिए हम बैक आके चलते हैं। किसी को भी ये रिसीव भेजना चाहते हैं तो यहाँ पे शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप व्हाट्सअप फेसबुक पे भेज सकते हैं। तो चलिए हम आपको बैक लेके चलते हैं। अगर भीम upi से पैसा भेजना चाहते हैं, सेम प्रोसेस है, आपको सिर्फ भीम upi डी यहाँ पे इंटर करना पड़ेगा, बाकी बाद सारा प्रोसेस एक ही है। उसके बाद कॉन्टैक्ट नंबर से अगर आप पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो सारा प्रोसेस एक ही है, आप कॉन्टैक्ट नंबर से भी पेमेंट कर सकते हैं। बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद उसके दूसरे स्थान पे है रिक्वेस्ट मनी। तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप किसी को भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं मनी। रिक्वेस्ट मनी करने के लिए यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक नंबर के थ्रू, मोबाइल नंबर के थ्रू यानी कि कॉन्टैक्ट के द्वारा, उसके बाद भीम upi डी के द्वारा। तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे चलिए हम इसको बैक आके चलते हैं। बैक आने के बाद आप यहाँ पे पेंडिंग रिक्वेस्ट भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपका कितना जो है पेंडिंग पड़ा हुआ है रिक्वेस्ट, वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिलहाल मेरा कोई भी पेंडिंग रिक्वेस्ट नहीं पड़ा हुआ है, तो यहाँ पे जो है मेरा इसीलिए नहीं अभी दिखा रहा है। उसके बाद यहाँ पे आपको ट्रांजैक्शन हिस्ट्री पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा आप कौन से व्यक्ति को कितना पैसा ट्रांसफ़र किए हैं। तो अभी फ़िलहाल मैंने अभी आपको बताया कि दो रुपया हम किसी व्यक्ति को ऐसे डेमो के तौर पे मैंने आपको दिखाया, देखिए यहाँ पे सक्सेस हो चुका है। उसके बाद बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पे देखिए मैनेज बेनिफिशरी, तो ये आप यहाँ पे किसी को भी मैनेज कर सकते हैं बेनिफिशरी को। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको बेनिफिशरी यहाँ पे मिल जाएगा, तो आप यहाँ पे मैनेज भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही आसानी तरीके से आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप मैनेज upi डी भी कर सकते हैं। तो अगर आपको upi डी बदलना है अपना भीम upi, तो ये आप यहाँ पे जो है सबसे पहले यहाँ पे क्रिएट न्यू upi डी पे क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारा आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे चलिए हम इसको चूज कर लेते हैं जो सजेस्टेड में आ रहा है। उसके बाद यहाँ पे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है आपसे पूछा जाता है Change UPI ID, team UPI ID available है यहाँ पे, तो ये हमको जो है मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो है चलिए क्रिएट upi आईडी पे क्लिक करेंगे। upi आईडी को चेंज करने के लिए अगर आपका मन है कि मेरा upi आईडी चेंज हो तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा upi आईडी जो है चेंज हो चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं सबसे लास्ट ऑप्शन है कंप्लेन, तो यहाँ पे आप क्लिक करके जो है कंप्लेन भी यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद एक ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है होम पेज पे, आप देख सकते हैं स्कैन एंड पे, यानी कि आप क्यूआर कोड से भी अगर आप पेमेंट करना चाहते हैं किसी को भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। आपको सेटिंग में कहीं पे भी खोजने का कोई ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पे होम पेज पे ही आपको मिल जाएगा स्कैन करने का। अगर आप पेमेंट करना चाहते हैं तो वो भी आप पेमेंट कर सकते हैं स्कैन करके। उसके बाद रुपये कार्ड का भी यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, तो यहाँ पे अभी ये जो है अवेलेबल नहीं है, तो जैसे ही अवेलेबल होगा मैं आपको वीडियो बना के देने का कोशिश करूँगा। तब।
india post payment bank को छोड़ के जितना भी सारा बैंक है तो सभी में आपको एटीएम कार्ड जो है वहाँ पे मांगा जाता है upi को उपयोग करने के लिए। लेकिन ये पहला बैंक है जो कि india post payment bank ने ये लॉन्च कर दिया है कि आप बिना एटीएम कार्ड का भी upi का यहाँ पे सुविधा ले सकते हैं अगर आपका इसमें अकाउंट ओपन है तो। तो काफ़ी खुशखबरी है india post payment bank के ग्राहकों के लिए। तो इस वीडियो में आपको सारा कुछ कवर कर दिया हूँ कि कैसे आपको मनी ट्रांसफर करना है upi से, और तो यहाँ पे सारा कुछ मैं इस वीडियो में कवर कर चुका हूँ। अगर कुछ भी छूट जाए तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, तो उस पर हम जल्द से जल्द वीडियो बना के देने का कोशिश करेंगे आप लोगों का। तो अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। अगर आप हमें Instagram पे फॉलो करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलेंगे किसी एक और नए शानदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।